राधा, माजी आ रही है, अब जल्दी से कुछ इंतिजाम करो गोपाल, हाँ हाँ जल्दी कुछ इंतिजाम करो, ये छिलके, ये हलुआ जल्दी से वीना का जमपर उठा कर छिलको पर डाल देता है और चीनी केक प्लेट लेकर फ्राइंग पेन को उससे ढख देता है जमपना, वीना, वीना, दरवाजे के पास आकर दरवाजे को धकेल कर खोलती है शाम, कंदे हिला कर पास से हट जाता है जमपना, क्या बात है इस तरह दरवाजा बंद क्यूं कर रखा था शाम तो दरवाजे के आगे ऐसे खड़ा था जैसे अंदर किसी और को रोक रखा हो क्या बात है, सब लोग इस तरह चुप-चाप क्यों हो गए हो गोपाल, कुछ नहीं मा तो तुम, आओ, आओ, दरवाजा खुला ही था शाम तो ऐसे ही वहाँ खड़ा था आओ, बेठो जमुना, आज दो घंटे से मेरे कमरे की छट चू रही है चू रही है यानि टपक रही है मैंने कित्ती बार कहा था कि लिपाई करा दो नहीं तो बरसात में तकलीफ होगी मगर मेरी बात तो तुम सब लोग सुनी अंसुनी कर देते हो कुछ भी कहूं, बस हा मा कल करा देंगे मा, कहकर टाल देते हो, अब देखो चल कर कैसे हर चीज भीग रही है, क्या बात है सब लोग गुमसुन क्यों हो गए हो वीना, तू इस वक्ती चम्मच लिए क्यों खड़ी है, और गोपाल तू वहां क्या कर रहा है, कोने में गोपाल, कुछ नहीं मा ये वे, वे वहां पर क्या नाम है उसका वे, वे वीना का हाथ जल गया था, मैं इसके लिए मरहम ढूं रहा था जम्मना, हाथ जल गया, कैसे मैं देखू तो, पास जाकर वीना के दोनों हाथ पकड़ कर देखती है वीना, नई मा जी, ऐसा कुछ नहीं जला है, ये तो बस यूही चिंता करने लगते हैं, बस जरा सही था, हाथ से मल दिया ठीक हो गया, गोपाल हाँ, वैसे तो बिल्कुल ठीक हो गया, मगर मैंने कहा कि मरहम मिल जाए तो फिर भी लगा दूँ, कभी वक्त पर पता नहीं चलता और बाद में तकलीव बढ़ जाती है कहते हैं कि prevention is better than cure, मतलब कि बाद में इलाज करने से पहले एहतियात बरतना जादा अच्छा है इसलिए मैंने सोचा कि एहतियात के तोर पर थोड़ी मरहम लगा दूँ जमना, मगर इसका हाथ जला कैसे इस वक्त ये ऐसा क्या काम कर रही थी गोपाल कुछ नहीं कर कुछ नहीं रही थी शाम ने कहा था जला हाथ चाय बना दो उसके लिए और चाय बना रही थी अब आप देखेंगे इस तरीके से कि क्योंकि घर में अंडे, सिग्रेट और उपन्यास पढ़ने जैसी चीजे बिल्कुल भी अलाव नहीं है यानि उनको सुईकार नहीं किया जा सकता है किसी भी तरीके से और हर कोई छुप छुपा कर काम करने में लगा है यहाँ पर जमना जमना यानि की इनकी मा आती हैं कमरे में जहां पर अंडे का हलवा तयार हो रहा होता है और सभी सकपका आ जाते हैं और इस तरीके से हर कोई एहतियात भरतने के चक्कर में फसने की कगार पर आजाता है और हर कोई बचने के लिए इधर उधर अफ़रा तफरी में आ जाते हैं जमना के आने पर उनके प्रशन करने पर हर कोई हड़ बढ़ाते हुए और परेशान होते हुए हर बात का उत्तर देता है और कहीं कोई मा को ये ना पता लग जाए कि यहां कमरे में अंडे का हलबा बन रहा था और बवाल हो जाए पुरे घर में इस चीज से बचने के लिए हर कोई कुछ न कुछ जूट पे जूट बोले जा रहा था और इस तरीके से गोपाल भी कहता है कुछ नहीं कर कुछ नहीं रहती शाम ने कहा था जरा चाय बना दो तो उसके लिए चाय बना रही थी यूँ चाय बनाने में हाथ जलना नहीं चाहिए मगर बाज वक्त बाज वक्त यानि की कई बार ऐसा होता है जलना था सो जल गया वैसे चिंता की कोई बात नहीं मैं अभी मरहम लगा देता हूं मरहम नहीं भी मिलता तो कोई बात नहीं अपने आप ठीक हो जाएगा बिल्कुल मामली सा भी क्या, यही समझो की जलाई नहीं है अब तो महसूस भी नहीं होगा क्यों वीना वीना जी हाँ बिलकुल महसूस ही नहीं होता गोपाल और क्या महसूस होने की कोई बात ही नहीं थी तुम नाहक फिकर कर रही हो अमा फिकर करने की कोई बात ही नहीं है तुम खुद देख रही हो हाथ बिलकुल ठीक हो गया है जमना मैं पहले ही कह रहे थी कि ये मर मरदूद यानि निकम्मा dizzylia का चूले इस घर में मत लाऊ मगर मा की बात किसी कार में जाती हो तो ना Raz MS हाथ नहीं जलाएगा तो करंट मारेगए करंट नहीं मारेगा तो हाथ जलाएगा हमारे जमाने में किसी गार जूनल के ऊपढ़ पर क्या रहा है और इस तरीके ऐसे ही यहाँ पर हाथ में चोट लगने की या फिर हाथ जल जाने की वज़ा बताते हुए, यहाँ पर भी फसने की कगार पर आ जाते हैं, तो जमना जो है, उस बिजली के चूलहे को कोस्ती है, कि इसे घर में नहीं लाना चाहिए, मा की बात तो कोई मानता ही नहीं, गोपाल, यह स्टोफ के उपर, यह अम्मा यह फ्राइंग पेन है, मतलब तलने की वे, क्या कहते हैं वे, जमना तलने की क्या, क्या बहू यहाँ अलग से तुम्हें चीजे तल तल कर खिलाती है, लगता है इसमें कोई चीज बना कर रखी है, पास जाती हुई, मैं भी तो देखू कि नहीं बहू क्या क्या बना कर खिलाती है, फ्राइंग पेन से प्लेट उठाने लगती है, गोपाल जाकर उसे बीच में ही रोग देता है, गोपाल ना इसे हाथ मत लगाना, तो तुम आप ही कह रही थी कि यह हाथ नहीं जलाएगा तो करेंट मारेगा और करेंट नहीं मुझे पता थोड़ी ही था कि इसकी वज़ा से यह, तो इस तरीके से गोपाल जो है अम्मा की कही वी बात को अम्मा को दुबारा सुनाता है और अपने आपको बचाने के तरीके ढूंडता है, शाम इस बीच चारपाई से चंद्रकांता उठाकर उसके पन्ने पलटने लग हैं जिसे की मा को किसी भी तरह का कोई शक ना हो, जमना, मगर यह तो बुझा हुआ है, यह बुझा हुआ भी करंट मारता है क्या, गोपाल, हाँ मा कभी-कभी यह बुझा हुआ भी करंट मारता है, इसका कोई भरोसा थोड़े ही है, ऐसी चीज से दूर ही रा जाए तो अच चीवत हो जाएगी जमना अच्छा नहीं हाथ लगाती मगर बता तो से कि इस पर छोटी बहुत तिल्ले बनाती क्या क्या है इस वक्त भी तो कुछ बना रखा है गोपाल कुछ नहीं है मा इसमें कुछ खास चीज नहीं है ये शाम जरक कह रहा था तो उसके लिए शाम सहसा पास आजाती है अब यहां पर जो सबसे बड़ी बहु है राधा वो आजाती है सामने और राधा अपनी बात सामने रखती है राधा वीना ने भी नहीं बलकि हमने कहा था गोपाल जैसे आसमान से गिर कर भाभी राधा हाँ हाँ ठीक बात तो है हमी ने वीना से जोड़ दे होश तो रहती नहीं है क्रिकेट खेलने में कहीं टकने पर गेंद लग गई थी दो दिन से कह रहा था कि चलने में जोर पड़ता है हमने कहा कि ठंड का दिन है कहीं दर्द बढ़ बढ़ा गया तो बैठ कर दो दिन हमीजे मालिश करवाते रहेंगे वीना ने पुल्टिस बना अभी बांदेंगे तो राद तक ठीक हो जाएगा गोपाल कृतग्यता के भाव से राधा की तरफ देखता है गोपाल अपनी भावी को देखता है कि अच्छी बात बोलकर माहौल को अपनी तरफ लाने की उनकी तरफ से जो कोशिश हुए उससे गोपाल को थोड़ी खुशी होती है और वो कृतग्यता के भाव से राधा की तरफ देखता है गोपाल यही तो मैं कह रहा था यह लड़का अपनी सेहत का जरा ख्याल रखता ही नहीं है बाद में जब ज़्यादा बिगाड़ हो जाता है तो मुसीबत घर वालों के की हो जाती है शाम को आग से इशारा क अब पुल्टिस बंदभा कर चुपके से लेटे रहना समझे जमना लाओ मैं ही पुल्टिस बाद देती हूँ अब अम्मा जो है उनकी मा वो कहती है कि यह पुल्टिस बादने का काम मैं ही कर देती हूँ कोई पुराना कपड़ा उपड़ा हो तो दो कहीं कोई नई धोती न फार देना यह देखो नए कपड़ों का क्या हाल कर रखा है यह रेशमी जमपर मेज पर क्यों डाल रखा है यह मेज साफ करने के लिए है यह मेज साफ करने के लिए है मेज से जमपर उठाना चाहती है अब गोपाल जो है क्यों रोक देता है क्योंकि जमपर से ही जो है उन अंडो के छिलकों को ढखा गया है गोपाल रहने दो रहने दो अम्मा क्या गजब करती हो ये काम तुम्हारे करने के हैं जो तुम कर रही हो मैला कपड़ा है खूटी से मेज पर गिर गया होगा अभी वीन हटो तुम लोग घर उजाडने पर तुले हो तो मुझे तो घर की चिंता है इतने कपड़े इधर उधर बिखरे पड़े हैं इन में टिड्डिया लग जाएंगी तो कहने कारती है कि एक नया और साफ सुतरा कपड़ा है जिसको खूटी पटंगा होना चाहिए वो इस तरीके स वो खुद ही जमपर को उठा कर रखने चलत वड़ती है और इस पर वो यह कहती है कि अगर यह इसी तरीके से रहा तो यहां टिड्डिया लग जाएंगी इस पर फिर जमपर उठाने लगती है मगर गोपाल उसे कंदे से पकड़ कर पलंग की तरफ ले जाता है गोपाल जैस नहीं लगे ही तिड्डिया तुम तो खा मखा चिंता करती हो यहां पलंग पर बैठो और थोड़ी देर आराम करो बैठो बैठो यह इस तरफ उसे दोनों कंदों से पकड़ कर पलंग पर बिठा देता है जमना हाँ हाँ बैठ कर आराम करूँ और मेरी जगा कोई दूसरा कर घर में करने को इतने काम पड़ें इसे पुल्टिस बांद दू तो जाओं दूसरों की मुसीबत कर देता है और आप किताब परता रहता है ला मुझे दे ये किताब और यहां आकर लेड़ जा उठकर शाम के हाथ से किताब ले लेती है यह कौन से किताब है शाम यह किताब यह अमा यह मेरे कोर्स की मतलब मेरे कोर्स की किताब नहीं है यह शायद यह भावी की किताब है वीना यह जीजी की गुटका रमायन है माजी जीजी पढ़ती पढ़ती यहां ले आई थी गुटका रमायन यानि पॉकेट रमायन जिसे आपका बीवी कहीं पे भी निकाल कर पढ़ सकते हैं श्याम हाँ भावी की गुटकर अमायन ही तो है मैं कह रहा था कि लगती तो गुटकर अमाय disabled ही है जमना मगर गुटकर अमायन तो बहुत छोटी होती है ये तो इतनी बड़ी किताब है श्याम हाँ माँ पहले यह चोटी थी, अब यह मेरा मतलब है अमा की इसका पहला एडीशन छोटा था, मगर जो नए अडीशन आया है, वह पहले से बड़ा है, इनके साइज बदलते रहते हैं, यह कोई खास बात नहीं है, चलो अमा तुम्हें बहुत काम है, मैं तुम्हें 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 यह उल्टा सिधा पड़ गया तो और मुसीबत होगी, चलने को तयार हो जाता है, जमना, पाम मेरा उल्टा पड़ेगा या तेरा जिसे चोट लगी है, मैं कह रहे हूँ लेट जा, अब वह मुझे कमरे में छोडने जाएगा, शाम, अरे हाँ, मेरे तुम्हें पाम में जिनता ना करो, अमा, वीना बहुत अच्छी तरह बांदेगी, आओ मेरा हाथ पकड़ कर साथ साथ आजो, गैलरी में वाकई बहुत अंदेरा है, बाहा पकड़ कर उसे साथ ले चलता है, उसके बाहर निकलते ही, शाम, फ्राइंग पेन पर जपट पड़ता है, शाम, भाव भावी सच कहता हूं कि बगेर किशमिष की भी इतना मज़ेदार बनाए है, इतना मज़ेदार बनाए कि जितनी तारीफ करो थोड़ी है, गोपाल घबराए ऐसा जल्दी-जल्दी आता है, गोपाल, इस पुल्टिस को जल्दी से इधर-उधर करो भाई आरे, शाम, अगमनाजी को उनके कमरे तक ले जाते हैं और उनके सवालों जवावों से अपने आपको बचा कर किसी तरीके से अंडों से अपने आपको बचाते हैं कि कोई घर में अंडे ना देख ले जिससे बवाल मत सकता है तो उसके बाद उनके बड़े भाई के आगमन का यहां पे और इस्तेमाल करने और उसके उप्योग करने की वज़े से जो इस वक्त माहौल बना हुआ है डर फैला हुआ है उससे सभी अपने आपको बचाने में लगे हुए हैं अब शाम बोलते हैं कि पुल्टी को जल्दी से निप्टाओ या फिर इसे यहां से साफ करो या खतम करो क्योंकि आप बड़े भाया भी आएंगे तो शाम जो है उसको खतम करने की कोशिश में लगा हुआ है और गोपाल अपने डर को दिखाते वे यह बताता है कि भाया आ रह अब यहां पर माधव जो की सबसे बड़ा भाई है सबसे बड़े हैं बच्चों में जमना जी के बच्चों में सबसे बड़े हैं माधव वो आते हैं गैलरी से और उनका आगमन होता है जहां से अब आपको सीम कुछ और दिखाई देगा अभी तक पार्ट में हमने यह और उपन्यास यह सब वर्जित चीजे हैं जिनका इस्तमाल बिल्कुल भी सुईकार यह नहीं है लेकिन घर में सब ही छुप छुपा कर किसी ना किसी तरीके से इनका उप्योग कर रहे होते हैं अब माधव से होने वाली बात के जरिये घर में जो सदस्य हैं वो किस तरीके स अपस में आत्मिय रूप से जुड़े हुए हैं गलत होते हुए भी जानते हुए भी सब कोई जानते हैं लेकिन फिर भी कोई इस बात को अपने मूँ से नहीं निकालता है कि यह सारी बाते घर के सभी सदस्य एक दूसरे के बारे में जानते हैं और किस तरीके से इस घर के म आध्यम से लोग सोच रहें कि बड़ा ही सक्त माहौल होगा घर का जिसकी वज़ा से अंडा खाना सिग्रेट चुप सिग्रेट पीना उपन्यास पढ़ाना इन सब को छुपाना पड़ रहा है लेकिन अंदर ये अंदर ये आत्मियता या फिर भाई चारा या फिर ये जुडा आई आई ये भाईया आज ये आज ये मैं यूही जरह इन लोगों से मजाक कर रहा था माधव मजाक कर रहे थे कि छिलके तुम्हारी जेम में चिपा दिये जाएं हस्ता हुआ स्टोव की तरफ जाता है गोपाल जी हां जी नहीं मजाक नहीं मेरा मतलब ये है कि माधव तुम्हारा मतलब मैं समझता हूँ और तुम क्या खा कर मुँपोच रहे हो शाम बाबू शाम मैं भ zrobी ये मेरे लिए भाबी ने पुल्टीस बनाई थी माधव पुल्टीस बनाई थी और तुम वे पुल्टिस गले से नीचे उतार गए ? हसकर क्यों हसता है ? क्योंकि पुल्टिस जो है गाओ पर बांने वाली चीजे होती है और माधव शाम बता रहा है कि उसने उसको खा लिया है और इस बात पर माधव को हसी आती है क्योंकि घबराहट में वो उल्टा फुल्टा बोल रहा है खूब तो आज कल पुल्टीस खाने के काम भी आने लगी है भला ये तो बताओ कि किस चीज की पुल्टीस थी जिस चीज के ये छिलके हैं उसी की या फिर शाम बिल्कुल घबरा जाता है भाईया थी तो ये पुल्टी सी मगर जल्दी में मेरा मतलब है कि मैंने जल्दी में माध हो तुमने जल्दी में सोचा कि इसे खा डाला जाए फिर हसकर बहुत अच्छा क्या बनी हुई चीज का कोई तो इस्तमाल हो नहीं चाहिए और तुम गोपाल तुम ये छिलके जेम में क्यों भरते हो बाहर जाकर इनने नाली में डाल दो आगे से डिब्बे में भरकर बाहर ले जाने की जरूत नहीं है गोपाल मगर भाईया माध हो भाईया सब जानते हैं राजा वे ये भी जानते हैं कि तुम्हारे बाएं हाथ की उंगलिया किस तरह पीली हुई है ये भी जानते हैं कि शाम बाबू का दूद कमरे में क्यों जाता है और ये भी जानते हैं कि उनके सो जाने पर उनकी बीवी मुंबत्ती जला कर कौन सी किताब पढ़ा करती है और माधाओ द्वारा बोले गए इन वाक्यों से ये पता लगता है कि घर में इतना प्यार है लोगों में कि अगर आधुनिक्ता के चलते लोग अपनी ख्वाहिशों को पूरा करना चाते हैं जिसे वो छुप छुपा कर कर रहे हैं और घर में माजी और बड़े भाई के डर की वज़ा से इसको छुपाया जा रहा है लेकिन ये सारी बाते वो भी जानते हैं जिसके पीछे की वज़ा ये है कि आत्मियता और प्यार का होना घर में बहुत जरूरी है बजाए कि आधुनिक्ता की वज़ा से घर में सवाल जवाब हो या फिर किसी तरीके का बवाल हो अग कर रहे हैं तो उस पर बवाल भी नहीं किया जा रहा है यहां पर माधाओ के माध्यम से और ये बताने पर कि मा भी इस बारे में जानती है पता चलता है कि भाईचारा आत्मियता या फिर प्यार इसने ये घर में बना होना उनके लिए ज़्यादा माईने रखता है सब के मू कोशिशों में लगे थे कि ये सब चीज़े घर में और कोई ना जान पाए लेकिन माधाओ के ये बताने पर कि मा और मैं ये सारी बाते पहले से ही जानते हैं तो इस बात पर माधाओ हसता है गोपाल भाया आप अब आप से क्या चुपाना है आप तो सब कुछ जानते हैं अम्मा भी जानती हैं माधाओ क्यों नहीं जानती हैं अम्मा तो शायद मेरी वे बाते भी जानती हैं जो मैं समझता हूँ कि वे नहीं जानती हैं माधाओ अब यहाँ पर इस वाक्य से एक वाक्य से मा की महतवता का घर परिवार में बड़ों की महतवता को यहाँ पर प्रत अधुनिकता है अधुनिकता में बच्चे कभी कबार फस भी जाते हैं या फिर घर में उनके क्या चल रहा है उनको हर एक चीज की खबर होती है पर इस बात पर उन्होंने कोई भी बात जाहिर नहीं की अपने मन की या स्विकार्या है या आस्विकार्याता ये सब चीजे भी पेश नहीं की कि घर में तो सिर्फ इस वज़ा से कि घर में आपसी प्रेम बना रहे ये एक जुट रहना घर परिवार में उनकी लिए जादा माईने रखता है आज से छिलके जो हैं वो नाली में डाल दिया करो इनके लिए डिबबा रखने की जरूत नहीं और जहां तक अम् के आने से ये बात सामने आती है कि परिवार में एक जुटता आत्मियता भाईचारा प्रेम स्ने ये ज़्यादा माईने रखते हैं ना कि आधुनिकता में आधुनिकता के दिखावे में या फिर उसके शौक में आकर घर के बच्चे जो हैं अगर अपने किसी शौक को पूर कर रहे हैं तो उस पर बवाल करके घर को या फिर घर की शांती को प्यार को खतम कर दिया जाए उस पर बवाल करके तो ये उनके लिए स्विकारे नहीं हैं अंडे के छिलके पाट का नाम इसी लिए रखा गया है कि जो चीजे वर्जित थी घर में परमपराओं के चलते और बच्चे जो हैं अपनी परंपराओं को जानते हुए भी आधुनिक्ता के जाल में फर्ज जाते हैं और अपनी शौक को पूरा करने चाहते हैं लेकिन घर में इस बात को जाहिर भी नहीं करते हैं क्योंकि वो अपनी परंपराओं को भी जानते हैं तो वैसे ही घर के जो देखकर भी अंदेखा कर देते हैं सिर्फ इसलिए कि घर का प्यार और उसमें यूहीं बना रहे।